Hello students, welcome to my desk, आज एड़ेट 22 मही 2020 आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आपके सभी एक्जाम्स में current affairs से related कौन कौन से questions बन सकते हैं तो आप pen paper on कर लीजिए और सभी important facts को note down करते चलिए और वीडियो को अन तक देखिए ताकि आपका कोई भी fact मिस ना हो आपकी पहली update है आज की बच्चों में समय से पहले फेफडों की बीमारी की उपचार है तो लीसा तकनीक का प्रयोग किस राज़ में किया गया है आपके options है राजस्थान, गुजरात, मद्धिप्रदेश या उत्तरप्रदेश आपका right option है राजस्थान दीखे, राजस्थान में एक hospital है जेके लोन गवर्मेंट चिल्डन होस्पिटल इन्होंने हाल ही में बच्चों में फेफडों की एक बीमारी होती है respiratory distress syndrome इसके उपचार के लिए लीसा तकनीक का प्योग किया है less invasive suffocant administration इसका perform होता है और इसमें क्या किया जाएगा mechanical ventilation के मद्दे नजर नवजाश शिशों के अपरिपक फेफडों को होने वाले नुकसान से बचाने है तो स्वशन प्रबंदन इस ventilation के लिए फेफडी की सुरक्षात्म करणनीती गरूप में इस तकनीक को विक्षित किया गया है और इसका यहाँ पर उप योगिनों ने हाली में किया है ठीक है अब बात आईए राजस्थान की तो राजस्थान की राज़दानी है जैपूर सीम है अशोग गैलोथ राजपाल है कल राज मिश्र ठीक है इतना आपको इस कुशन में से याद रखना है आज की आपकी नेक्स्ट अपडेट है हाल ही में चर्चा में रहा ताडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व किस राज़ में इस्तित है आपको उप्शन से हैं उत्तराखन, गुजरात, महराष्ट या तमिल लाडू आपका राइट उप्शन है महराष्ट देखे महराष्ट में 2019 में एक सर्वेक्षन किया गया था जिसमें की पाया गया है कि ताडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व जो है वहाँ पर 1727 वर किलूमेटर के कोरेम बफर चेत्रों में 115 बाग एवं 151 तेनु के उपस्थिती यहाँ पर दर्च की गई है ताडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व महराष्ट के चंद्रपूर जिले के अंतरगात आता है और बात आई है ताडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व की तो महराष्ट का सबसे पुराना एवं सबसे बड़ा राश्टी उद्ध्यान ये है और महाराष्ट का दूसरा टाइगर रिजर्व है पहला टाइगर रिजर्व कौन सा है महाराष्ट का मेलगाट टाइगर रिजर्व है ठीक है इतना आपको इस प्रशन में से याद रखना है और बाता ही है महाराइश्ट की तो महाराइश्ट की राज़दानी है मुंबई, CM है उद्धर ठाकरे, राज़पाल है भगस सिंग कोश्यारी इतना आपको इस प्रेशन में से याद रखना है आज की आपकी नेक्स्ट अपडेट है हाल ही में चीन ने किस देश से किये जाने वाले आयात पर 80% टेरिफ लगा दिया है आपकी आप्शन से भारत, अमेरिका, ऑस्टेलिया या जापान आपका राइट आप्शन है ऑस्टेलिया देखे आउस्टेलिया ने हाली में कोरोना वाइरस प्रसार की सुतंतर जाज करने की मांग वर्ल्ड हेल्थ जो कॉन्फरेंस हुई थी अभी हाली में असेंबली हुई थी उसमें की थी और ब्रिटेन समेश सौधेशों ने इस मांग को उचित ठहराया है और उनका साथ दिया है इसलिए ऑस्टेलिया के उपर चीन सरकार ने यह प्रतिबंद लगाया है और इस मांग के कारण जो प्रस्तावनों ने रखा था ऑस्टेलिया ने उसे कारण दोनों देशों के राजना एक संबंद भी काफियत तक बिगड़े हैं बात आई है उस्टेलिया की तो और उस्टेलिया की राजदानी है कैनबरा PM है स्कॉट मॉरिसन, मुद्रा है उस्टेलियन डॉलर जिसका रुपई में मूल ले होता है 49.54 रुपीज इतना आपको इस कॉश्चन में से याद रखना है आपकी नेक्स्ट अपडेट है केंद्री मंत्री मंडल ने अपातकालीन क्रेडिट लाइन गारंटी ओजना EC LGS के अंदर गत कितनी अतरिक तराशी उपलब्द कराने की मंजूरदी है आपकी आप्शन्स हैं केंद्री मंड्री मंडल के द्वारा हाल ही में इसी ओजना के तहत सभी MSA में उधार करता जिसमें 29 परवरी 2020 पर जिन पर 25 करोड तक का रिन बकाया था और वारशिक वारोबार 100 करोड दोपे तक का था उनके लिए गवर्मेंट ने एक संस्था का निर्मान किया है जो की इन संस्थाओं को द्वारा लिये जाने वाले लोन की गैरेंटी देगी जिससे की क्या होगा MSME चेतर में विनिर्मान और अनकतिवीदियों को स्चार रूप से आगे सरकार चला सकेगी जिससे की इन वियसायों को उबरने में मदद मिलेगी आपका नेक्स्ट अपडेट है आज की COVID-19 वैक्सीन बनाने है तू भारती एक कंपनी भारत बायोटेक और किस अमेरिकी उनिर्स्टी ने साज़दारी की है मेसाचोसिट्स इंस्टिडूट अफ टेकनलोजी स्केलर इंटरनाशनल यूनि बनाने की लिए समझता किया है टीका क्या करेगा प्रतियोद क्छमता जो रोग प्रतियोद क्छमता होती है मनुष्यों में उसको बढ़ाने के लिए अप्रियास करेगा और इसके लिए क्या करेंगे निश्क्री हो चुके रेभी इसके टीके का इस्तमाल करेंगे और जिससे की बच्चे एवं गर्वती महिलाओं को खास करचे फाइदा होने की संभावना है तो इतना आपको इस प्रश्ण में से आ रखना है आज के आपकी नेक्स्ट अपडेट है प्रधान मंत्री वयवंदन योजना को कैबिनेट की मंजूरी के बाद कितने वर्षों है तू बढ़ा दिया क्या है इसके लिए लाइसी के साथ गवर्मेंट ने मतलब टाइब किया है लाइसी इसके द्वारा इसे चलाया जाता है और इस योजना के अंतरगत प्रतिवर्ष 12,000 रुपे की वैंसन प्राप्त करने के लिए 1,56,658 रुपे आपको जमा करने होते हैं 60 वर्ष इसमें यून्तम आयू होती है तो आप इसे याद रखेंगे कि इसे का 30 मार 2023 तक के लिए बढ़ा दिया गया है आपकी नेक्स अपडेट है आज की फिलिस्तिनी सरणार्तियों है तो काम कर रही सह्यूक्त राष्ट एवन निर्माण एजनसी को भारत की ओर से कितनी आर्थिक साहटा हाली में दी गई है एक मिलियन डॉलर, दो मिलियन डॉलर, तीन मिलियन डॉलर या चार मिलियन डॉलर आपका राइट उप्षन है दो मिलियन डॉलर देखे फिलिस्तिनी सरणार्थियों के लिए काम करने वाली सहुकत राष्ट राहतियों निर्माण एजेंसी को भारत सरकार की ओर से दो मिलियन डॉलर की साहिता दी गई है बिकत वर्ष 2019 में भी जो सहुकत राष्ट राहतियों निर्माण एजेंसी है उसके लिए जो भारत फंडिंग करती है उसमें भारत ने एक मोटी रकम पिछले वर्ष भी बढ़ाई थी और कोरोना संकट के बीच में यह राहत अनुदान भारत ने दो मिलियन डॉलर का फिलिस् अप्शन है 4% देखे रिजर्व बैंक के गवर्नर है श्कतिगान दास इन्होंने हाल ही में प्रेस रिलीज की है और बताया है कि जो मौद्रिक समिक्ष्या समीती की बैटक 3-5 जून के बीच में होनी थी वह बैटक पहले ही कर ली गई है और उसमें कुछ बड़े फैसले सर बढ़ाये गया है इतना आपको इस प्रेशन में से याद रखना है तो RBI ने रेपर रिट कितना गटा करके कितना कर दिया है चार प्रतिशत इस पर आपको याद रखना है नेक्स्ट डेट है आपकी आज की प्रधान मंतरी मतास सम्पदा योजना को किन वित वर्षियों के प्रतमद्य लागू किया जाएगा आपकी आपकी आप्शन से 2019-2023-2023-2023-2024 या 20-21-25-26 आपका रहेट आप्शन है 2020-21-24-25 तक देखे जब वित मंतराले के द्वारा अभी हाली में आर्थिक पैकेज की गोशना की गई उसमें प्रधान मंतरी मतास योजना को लागू करन 21-24-25 तक के सत्र में इसे लागू किया जाएगा इसमें जो पहला इसका घटक होगा वो होगा केंद्री योजना CS और दूसरा घटक होगा केंद्री प्राइज योजना जो CSS ठीक है तो मतर्स पालन की छेतर में सरकार ने इसमें 9% की साला नवरत्दी से 2024-25 तक 22 मिलियन में टन उत्पादन का लक्ष रखा है और 2024 तक मशली पालन से जोड़े किसानों की आय दोगनी करने में इससे सरकार को मदद मिलेगी ठीक है इतना आपको इस योजना में से याद रखना है इतना आपको इस प्रश्ण में से याद रखना है नेक्स अपडेट है आपकी हाल ही मे भारती इसपाद संग के नए अध्यक्ष कौन मनाए गए है आपके ओप्शन से दिलिप उम्मेन, राकेश गुपता, गौतम अडानी, यारतन, टाटा देखे रखना है दिलिप उम्मेन जो भारती इसपाद संग है उसके अध्यक्ष थे टीवी नरिंदरन इन्होंने हाली म इसका अध्यक्ष बना दिया गया है और वे इस पद पर दो वर्ष के लिए चुने गये हैं दो वर्ष का elles का कारेकाल होगा इतना आपको इस प्रशन में से एद रखना है अब चलते हैं उस प्रशनी की तरब जो आपको कल दिया गया था, हाल ही में लक्षमंढदास केशव आप उत्तर को डिटेल में लिखने का प्रयाज किया किजिए। तो आप उसे दुबारा कभी बोलेंगे नहीं। वीडेयो को शेयर कीजिए और